तो दोस्तों अभी मेरे फ़ोन में देख पा रहे हो यहाँ पे 4G plus दिखा रहा है। तो आज मैं यही बताऊंगा कि 4G से 5G कैसे इनेबल कर सकते हो आप आपकी सिम पे और अनलिमिटेड डाटा कैसे चलने वाला है अगर आपके पास 4G phone है तो।
दोस्तों अगर आपका फोन में 4G network चल रहा है और आपको 5G में करवाना है, 5G unlimited net चलाना है, लेकिन आपका फोन 4G है, तो कैसे 4G phone में 5G जैसा अनलिमिटेड नेट कैसे चला सकते हो, बस इस वीडियो को ध्यान से देखो शुरू से लेकर लास्ट तक। चाहे आपके पास एयरटेल सिम हो चाहे जियो सिम हो, बस इस वीडियो को ध्यान से देखना शुरू से लेकर लास्ट तक। तो दोस्तों आपको फिर से स्वागत करता हूं आपके ही चैनल Apps ki Duniya में। दोस्तों मैं हूं आपका दोस्त आपका भाई आसिफ। तो बिना रश कर चलो देखते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड।
दोस्तों इसके लिए एक रिक्वेस्ट करता हूं, जो वीडियो देख रहे हो इसी खुशी में वीडियो को लाइक कर देना है और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करके इसके साथ जो बेल है ना ये ऑल बेल पे दबा देना है। और उसके नीचे जो कमेंट बॉक्स देख पा रहे हो दोस्त लोगों ने कमेंट किया तो आपको भी दोस्तों यहाँ पे कमेंट कर देना है 4G to 5G network on करके। ओके, उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या होगा, आपके फ़ोन में सबसे पहले करना क्या होगा, आपका फ़ोन का सेटिंग पे जाना होगा। और अभी देख पा रहे हो मेरे फ़ोन में 4G plus दिखा रहा है, तो आपको आपके फ़ोन के सेटिंग पे जाके मोबाइल नेटवर्क्स करके एक सेटिंग मिलेगा, तो आपको इसी मोबाइल नेटवर्क्स पे क्लिक करना होगा। फिर आपके पास अगर जियो सिम है तो जियो सिम पे करना होगा, अगर एयरटेल सिम है 5G unlimited recharge करवाया तो जिस भी सिम होगा तो उसी सिम पे जाना होगा। जैसे कि मेरा एयरटेल सिम है तो एयरटेल सिम पे जाता हूँ और जाने के बाद आपको भी जाना है। जाने के बाद सबसे पहला काम होगा आपको एक्सेस पॉइंट नेम्स करके लिखा रहेगा, तो आपको इसी एक्सेस पॉइंट नेम्स पे क्लिक करना होगा। उसके बाद यहाँ पे एयरटेल या एम एम एस, उसके बाद देख पा रहे हो general M M mobile office, यहाँ पे एयरटेल जी पी एस इस तरह से डॉट कॉम ये रहेगा। तो आपको एक नया ए पी एन क्रिएट करना होगा। उसके बाद जो है यहाँ पे आपके पास 5G internet speed चलने जाएगा। उसके बाद आपको करना क्या होगा, न्यू ए पी एन का ऑप्शन देख पा रहे हो, सबसे पहले आपको न्यू ए पी एन पे क्लिक करना होगा। कर देने के बाद सबसे पहले आएगा नेम, तो नेम पे यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे लिख देना होगा एयरटेल, ठीक है, एयरटेल लिखते लिख के उसके बाद आपको लिख देना होगा 5G, उसके बाद लिख देना होगा अनलिमिटेड, airtel 5G unlimited लिख के आपको बस यहाँ पे ओके कर देना होगा नेम पे, ठीक है। उसके बाद हो गया नेम, उसके बाद हो गया ए पी एन। ए पी एन पे आपको यहाँ पे लिख देना होगा Airtel A I R T E R Airtel, और उसके बाद लिख देना होगा 5G, airtel 5G ये लिख के आपको ओके कर देना होगा, ठीक है। नेम पे ये लिख देना होगा और ए पी एन पे ये airtel 5G लिख देना होगा। उसके बाद प्रॉक्सी छोड़ देना है, ऐसे ही पोर्ट ऐसे छोड़ देना है। फिर आता है यूज़र नेम, फिर यूज़र नेम पे आपको लिख देना होगा सिर्फ एयरटेल, ठीक है। आपको मैं जैसे जैसे लिख रहा हूँ आपको भी यही लिखना है, एयरटेल लिख के ओके कर देना है। उसके बाद पासवर्ड ऐसे छोड़ देना है। फिर सर्वर आएगा तो सर्वर पे थोड़ा चेंज करना है, सर्वर पे क्लिक करना होगा। सर्वर पे क्लिक कर देने के बाद आपको लिख देना होगा तीन बार डब्ल्यू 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 डॉट, फिर आपको A I R T E L कैपिटल लेटर में एयरटेल, उसके बाद 5G, उसके बाद डॉट कॉम। ध्यान से देखो, ये लिख देना होगा आपको सर्वर पे डब्ल्यू डब्ल्यू तीन बार, उसके बाद dot Airtel five G dot com लिख के ओके कर देना होगा। उसके बाद एम एम एस सी ऐसे छोड़ देना है, एम एम एस प्रॉक्सी छोड़ देना है, फिर M M S pod M C C ये सारा का सारा ऐसे छोड़ देना है। फिर आता है ऑथेंटिकेशन टाइप, इसमें आपको नन रहेगा, इसको नन को हटा के पी ए पी और सी एच पी पे सिलेक्ट करना होगा, ठीक है। उसके बाद आता है ए पी एन प्रोटोकॉल, इसमें भी आपको I P V four I P V six रखना होगा। उसके बाद आता है बैरियर, बैरियर पे अनस्पेसिफाइड रहेगा तो इसको एल टी और यू एम टी एस यहाँ पे लिखा रहेगा, ये दोनों को रख देना होगा। ये अनस्पेसिफाइड ये भी रहने देना होगा, फिर एल टी फिर यू एम टी एस रख के ओके कर देना होगा, ठीक है। उसके बाद आता है आपको यहाँ पे नीचे देख पा रहे हो मोर, तो आपको मोर पे क्लिक करके बस सेव कर लेना होगा। बस सेव कर लेने के साथ साथ फिर ऊपर देखना, यहाँ पे इसके नीचे ऊपर और एक सेव हो जाएगा। फिर आपको यहाँ पे एयरटेल 5G unlimited इसको आपको सेव कर देना होगा। फिर जैसे ही सेव कर दोगे फिर आपका यहाँ से नेटवर्क गायब हो जाएगा। फिर आपको बैक कर देना होगा। फिर बैक कर देने के बाद आपको यहाँ पे और एक नेटवर्क मिलेगा प्रेफर्ड नेटवर्क टाइप, यहाँ पे देख पा रहे हो, तो आपको इसी प्रेफर्ड नेटवर्क टाइप पे आपको क्लिक करना होगा। क्लिक कर देने के बाद अगर आपके फ़ोन में प्रेफर एल टी या थ्री जी पे सिलेक्ट है तो उसको हटा के प्रेफर 5G पे रख देना होगा। और जैसे ही प्रेफर 5G पे रखोगे, रख देने के बाद थोड़ी देर के बाद ही आपका फ़ोन में 4G से 5G हो जाएगा। तो अभी डाटा को ऑफ कर लेते हैं। डाटा को ऑफ करके आपको फिर करना क्या होगा, जो आपका एरोप्लेन मोड है, एरोप्लेन मोड को थोड़ी देर के लिए 2 3 4 सेकंड के लिए रखना होगा, रख के फिर से दोबारा ऑफ कर देना होगा। फिर ऑफ कर देने के बाद नेटवर्क आ जाएगा। उसके बाद मोबाइल नेटवर्क को ऑन कर देना होगा। और जैसे ही मोबाइल नेटवर्क को ऑन कर दिया उसके बाद देख पा रहे हो यहाँ पे एयरटेल और उसके साथ साथ 5G on हो चुके हैं। जैसे कि यहाँ पे ध्यान से देखो, ये देखो 5G on हो चुका है। और अभी एयरटेल का 5G का स्पीड कितना हाईएस्ट है मैं दिखाता हूँ। अभी मैं दिखाता हूँ माई नेटवर्क टेस्ट। यहाँ पे देखो, जैसे मैंने सर्च किया यह आ गया, तो इसमें देखो मेरा नेटवर्क का स्पीड कितना है। या यहाँ पे अंदाज़ा लगा सकते हो कि आपका जैसे 4G से 5G हो जाएगा ना, फिर आपका इंटरनेट 5G जैसा अनलिमिटेड नेट चलने लगेगा, ठीक है। तो ये सेटिंग करो, उसके बाद जो है आप आपके फ़ोन में 5G internet चला सकते हो, वो भी आपके फ़ोन में।
तो दोस्तों जैसे कि आपने देखा अभी मैंने 4G को 5G इस तरफ से इनेबल किया, उसके बाद जो है उस 5G जो इंटरनेट स्पीड है वो भी आपको दिखा दिया। तो आप भी दोस्तों इसी सेटिंग से आप आपके फोन में 5G जैसा अनलिमिटेड नेट यूज कर सकते हो। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, वीडियो से थोड़ा भी हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके उसके साथ जो बेल है ना वो ऑल बेल पे दबा के जरूर रख देना। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे दोस्तों आपसे अगले दिन अगले वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों खुश रहो, जय हिंद।